Hi everyone, welcome back to my channel Azhar Concept Classes. आज के इस वीडियो में हम diploma first semester engineeringexam का स्ट्रेट लाइन का क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं, जो कि 2019 में 8 मार्क्स का पूछा गया था। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि find the equation of a line passing through three comma minus two and perpendicular to the line x minus three y plus seven equal to zero. मतलब कि एक पॉइंट तो दिया है, सपोज हमको ये लाइन का इक्वेशन निकालना है। ठीक है, ये लाइन का हमको इक्वेशन चाहिए, तो ये एक पॉइंट दिया हुआ है कि ये पास करता है थ्री कॉमा माइनस टू से। ठीक है, और बोल रहा है ये दूसरे लाइन के साथ परपेंडिकुलर है, जो दूसरा लाइन है x minus three y plus seven equal to zero. ठीक है, तो हमको एक पॉइंट दिया है, अगर दूसरा कोई पॉइंट दिया रहता तो हम टू पॉइंट फॉर्म लगाते, अगर दूसरा कोई स्लोप दिया रहता तो पॉइंट स्लोप फॉर्म लगाते, लेकिन यहाँ पर दूसरे लाइन का इक्वेशन दिया है तो दूसरे लाइन के इक्वेशन की मदद से हम क्या करेंगे, स्लोप निकालने का कोशिश करेंगे। ठीक है, सपोज कर लेते हैं जो लाइन हमको इक्वेशन फाइंड करना है वो एल वन है और उसका स्लोप एम वन है, और जो परपेंडिकुलर लाइन है उसका स्लोप एम टू है। ठीक है, तो पहले हम ये जो इक्वेशन दिया है उससे हम क्या करेंगे, स्लोप निकालने का कोशिश करेंगे। तो हमारा जो इक्वेशन है x minus three y plus seven equal to zero, हम इसको general equation of a line में लिखेंगे। क्या करेंगे, y को रहने, y को उस तरफ कर लेते हैं, तो three y is equal to x plus seven हो जाएगा। ठीक है, अब जो कोफिशिएंट है y का उसको हमको वन बनाना है अगर हमको स्लोप चाहिए तो। तो सबको तीन से डिवाइड कर देंगे, अगर इसको भी तीन से डिवाइड किए तो सबको एक एक करके तीन से डिवाइड कर लेंगे। तो ये three three cancel, y is equal to हो गया one by three x plus seven by three. General equation क्या कहता है, जनरल इक्वेशन बोलता है y is equal to m x plus c होता है, x का कोफिशिएंट स्लोप देता है। ठीक है, तो इसके लिए हम बोल सकते हैं कि स्लोप यहाँ पर वन बाई थ्री है, यानी कि हम इसको सेकेंड लाइन का एम टू बोले थे तो इसको एम टू बोल लेंगे। ठीक है, ये दो लाइन आपस में परपेंडिकुलर है। ठीक है, अगर लाइन परपेंडिकुलर होता है तो हमको पता है स्लोप का जो प्रोडक्ट होता है m one into m two वो माइनस वन होता है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एम वन हमको निकालना है और एम टू आपका कितना वन बाई थ्री दिया हुआ है, ये वन बाई थ्री लिख लेंगे is equal to minus one. तो एम वन कितना हो गया माइनस वन, ये थ्री ऊपर जाके इंटू हो जाएगा, तो m one is equals to minus three हो गया। ठीक है, तो आपको स्लोप मिल गया माइनस थ्री और पॉइंट आपका थ्री कॉमा माइनस टू यहाँ दिया हुआ है। ठीक है, फिर से एक बार लिख लेते हैं, पॉइंट है आपका three comma minus two and slope आपको मिल गया माइनस थ्री। अब इक्वेशन ऑफ अ लाइन लिखना है, तो इक्वेशन ऑफ अ लाइन कैसे लिखेंगे, पॉइंट स्लोप फॉर्म लगाएंगे।
ठीक है, पॉइंट स्लोप फॉर्म क्या था, y minus y one is equals to m times x minus x one. Y minus y one कितना है, वाई वन आपका माइनस टू है, minus two, m times minus three x times x minus three. Okay, तो ये y माइनस माइनस प्लस हो गया, y plus two is equals to minus three को एक्स से किया तो माइनस थ्री एक्स हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, थ्री इंटू थ्री नाइन हो गया, एक्स थ्री एक्स को इस तरफ लेके आते हैं तो ये थ्री एक्स हो जाएगा प्लस वाई प्लस टू, ये प्लस इलेवन को इस तरफ माइनस इलेवन, ठीक है, तो ये three x plus y minus seven is equals to zero, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जब भी ऐसा सवाल रहेगा कि एक लाइन का स्लोप दिया है, सॉरी एक पॉइंट दिया है और दूसरा लाइन परपेंडिकुलर दिया है, तो सबसे पहले दूसरे लाइन का स्लोप निकालेंगे और m one into m two is equals to minus one करेंगे। क्यों? क्योंकि दो लाइन अगर परपेंडिकुलर है तो उसके स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन होता है। वहां से हम एक एक करके स्लोप निकाल लिए और फिर हम पॉइंट स्लोप फॉर्म में लाके वैल्यू पुट कर लिए। तो इस तरीके से हमको सॉल्व करना है, ठीक है।